एपिसोड की शुरुआत होती है और हम उन्हीं दो लड़कों को देखते हैं जो कि यहाँ पे जंगल में होते हैं और ये लोग Kogarashi के बारे में काफी बुराई कर रहे होते हैं क्योंकि उसकी लॉटरी मियाजाकी के साथ लगी होती है। तभी एक लड़का एक पत्थर के ऊपर अपना पांव दे देता है, जिस वजह से यहाँ पे एक मॉन्स्टर अपीयर हो जाता है, जिसे देख के ये लोग काफी ज्यादा घबरा जाते हैं। वो मॉन्स्टर फिर इनके ऊपर हमला कर देता है, पर इससे पहले इन्हें कुछ भी होता है यहाँ पे Kogarashi आ जाता है जो कि अपने हाथ से इस मॉन्स्टर को रोक लेता है। यहाँ पे सभी लोग Kogarashi को कहते हैं वो काफी खतरनाक है, तुम्हें पीछे हट जाना चाहिए। पर Kogarashi कहता है कि इस मॉन्स्टर को मेरी ताकत का अंदाजा नहीं है कि मैं कितना ज्यादा ताकतवर हूँ। और हम देखते हैं उस मॉन्स्टर की जो दांत है वो Kogarashi के हाथ को चबाने की वजह से टूट जाते हैं। उस मॉन्स्टर को कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि आखिरकार ये इतना ज्यादा ताकतवर कैसे है। तो Kogarashi कहता है क्या वो तुम ही लोग हो जिन्होंने उस स्टोन को गिराया था? ये लोग कहते हैं कि हाँ, वो हमसे गलती से हुआ था। Kogarashi फिर इस मॉन्स्टर से माफी मांगते हुए कहता है कि मुझे माफ कर दो, मैंने गलती से तुम्हें उठा दिया, पर अगर तुम मुझसे लड़े तो यहाँ पे काफी तबाही मच जाएगी और वो मैं बिल्कुल नहीं चाहता। मैं चाहता हूँ कि तुम शांति से पत्थर के अंदर वापस लौट जाओ। इस मॉन्स्टर को Kogarashi की ताकत पता चल चुकी थी, इसी वजह से ये वापस लौट जाता है। जिसके बाद ये सब मिलकर उस पत्थर को उसकी जगह वापस रख देते हैं, जिस वजह से वो मॉन्स्टर दोबारा से कभी नहीं निकल पाएगा। मियाजाकी फिर Kogarashi को सब कुछ बता देती है कि आज का उनका प्लान क्या था। तो Kogarashi कहता है तुम्हें ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है, पर मियाजाकी कहती है अगर ऐसी रहा तो लोग तुम्हारे ऊपर विश्वास नहीं करेंगे। Kogarashi कहता है कि मैं उन्हें बिलीव नहीं कर सकता क्योंकि वो घोस्ट को नहीं देख सकते। ऐसा नहीं है कि मुझे बुरा नहीं लगता जब लोग मेरा मजाक उड़ाते और कहते हैं कि घोस्ट नहीं होते, पर जब तक तुम मेरे साथ हो, जब तक मुझे और किसी की जरूरत नहीं है, तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है कि मुझे बुरा लगता है कि नहीं। तभी यहाँ पे मियाजाकी का जो पाँव है वो दोबारा से फिसल जाता है, पर Kogarashi किसी तरह उसे गिरने से बचा लेता है, पर गलती से वो उसके बलून्स को छू देता है, इस वजह से इसे काफी डांट भी पड़ती है। जिसके बाद हम देखते हैं ये सभी लड़कियां यहाँ पे बात पे जाती है और वहीं पे हमें लड़कों को दिखाया जाता है, जहाँ पे कुछ लड़के इन लड़कियों को देखने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पे वो पकड़े जाते हैं क्योंकि ये जाल सागरी ने बिछाया होता है। इसके बाद ये लोग बाथ हाउस से बाहर निकल आते हैं, जहाँ पे Kogarashi का दोस्त सातोशी कहता है कि इसके बाद हम तुम्हारे रूम में क्या हैंग आउट करने के लिए आ सकते हैं। यूना कहती है कि हाँ, वो मुझे काफी ज्यादा पसंद है जब लड़के लड़कियों के रूम में हैंग आउट करने के लिए आते हैं ट्रिप के दौरान। तो ये लोग कहते हैं ये चीज काफी अच्छी लग रही है, तुम दोनों हमारे यहाँ पे आ सकते हो। पर काफी देर इंतजार करने के बाद यहाँ पे Kogarashi नहीं आता, तो यूना पूछती है कि आखिरकार अब तक Kogarashi क्यों नहीं आया। तो यहाँ पे मियाजाकी से बताती है कि दरअसल लड़के और लड़कियों के रूम के बाहर टीचर तैनात है, इसी वजह से वो लोग डायरेक्टली तो यहाँ नहीं आ सकते और ये काफी ज्यादा मुश्किल भी है और अब टाइम भी काफी ज्यादा बीत चुका है, मुझे नहीं लगता वो लोग यहाँ पे आ सकते हैं। पर तब यहाँ पे Kogarashi इनकी खिड़की के यहाँ पे खटखटाता है, जिससे कि ये लोग काफी ज्यादा डर जाती है। ये लोग फिर Kogarashi से पूछती है कि आखिरकार वो यहाँ से कैसे आया। वही नहीं बताता है कि दरअसल वो यहाँ पे क्लाइंब करके आया है। जिसके बाद हम देखते हैं ये लोग यहाँ पे कार्ड गेम खेलते हैं, पर तभी इनकी टीचर यहाँ पे आ जाती है, तो इसी वजह से इन सबको अलग अलग फुटन में सोना पड़ता है एक दूसरे के साथ। यहाँ पे Kogarashi के साथ तीन लड़कियां सोती है, पहली होती है सागरी और दूसरी होती है मियाजाकी और तीसरी होती है यूना। ये तीनों एक ही फुटन में होते हैं जहाँ पे बिल्कुल भी जगह नहीं होती, इसी वजह से ये लोग चिपक रहे होते हैं। पर Kogarashi सोच रहा होता है कि आखिरकार यूना यहाँ पे क्यों छुपी, वो तो एक घोस्ट है, उसे मेरे अलावा और कोई नहीं देख सकता।
पर यहाँ पे यूना काफी एम्बेरस हो रही होती है तो बाहर निकलने की कोशिश करती है और इसी चक्कर में वो अपने पावर्स का यूज कर देती है यहाँ पे, जिस वजह से ये टीचर काफी ज्यादा डर जाती है। और इतना सही मौका देख के Kogarashi अपने दोस्त को लेके यहाँ से निकल जाते हैं। टीचर फिर इनसे पूछती है कि आखिरकार तुम सब कर क्या रही थी। ये लोग कहते हैं हम तो बस आपको सरप्राइज करना चाहते थे। हमें फिर अगले दिन दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं ये लोग एक्वेरियम में होते हैं, जहाँ पे Kogarashi और यूना फिशेस को देख रहे होते हैं। तब यहाँ पे दो लड़के आते हैं जो कि इसे कहते हैं क्या तुमने मियाजाकी को डांस के लिए पूछा। Kogarashi कहते हैं कि नहीं, अब तक मैंने उसे डांस के लिए नहीं पूछा है। तो ये लोग कहते हैं ये तो काफी बढ़िया हुआ, हम दोनों मियाजाकी से पूछ सकते हैं। और ये लोग मियाजाकी को पूछने के लिए चले जाते हैं। यूना फिर Kogarashi से पूछती है कि Kogarashi उस डांस के बारे में क्या तुम मेरे साथ डांस कर सकते हो, पर वो ठीक से सुनता नहीं है। वो कहता है कि क्या हुआ, ये कहती है कि कुछ भी नहीं। जिसके बाद हमें रात को दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं अब कैंप फायर डांस शुरू होने वाला होता है। यहाँ पे यूना देखते हैं कि काफी सारे लोग होते हैं जो कि डांस करने के लिए सर्कल बना चुके होती है। यहाँ पे काफी सारे कपल होते हैं जिन्हें देख के यहाँ पे यूना काफी इंजॉय कर रही होती है। यूना यहाँ पे कहती है कि ये पहली बार है वो ये सब देख रही है, तो ये सब वो सिर्फ देख के इंजॉय करेगी। पर यहाँ पे हम देखते हैं यहाँ पे काफी सारे कपल्स होते हैं जो कि एक दूसरे के साथ डांस करने वाले होते हैं, पर यहाँ पे Kogarashi के दोस्त के साथ कोई भी डांस करने के लिए राजी नहीं होता। इसी वजह से वो काफी ज्यादा गुस्सा होता है। पर वहीं पे हम देखते हैं Kogarashi को जो कि यहाँ पे अकेले ही डांस कर रहा होता है, पर असल में तो ये यूना के साथ डांस कर रहा होता है। यूना यहाँ पे Kogarashi को कहती है कि अगर लोगों ने ऐसे तुम्हें देखा तो वो लोग तुम्हें पागल समझेंगे। Kogarashi कहता है कि मुझे दूसरों की परवाह नहीं है। पर जब Kogarashi के दोस्त उसे देखते हैं तो वो समझ जाते हैं वो यूना के साथ डांस कर रहे हैं। फिर हमें कुछ दिन बाद दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं Kogarashi, सागरी और याया यहाँ पे स्टडी कर रही होती है। तब यहाँ पे ओबोरा आ जाती है जो कि कहती है आखिरकार तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। Kogarashi से कहता है कि दरअसल याया ने इसे पढ़ाई के लिए मदद मांगी थी, इसी वजह से वो इसकी मदद कर रहा है। ओबोरो फिर इतना अच्छा मौका दे के इसकी पीठ के साथ अपने बलून्स को घिसने लग जाती है और कहती है कि मुझ पे ध्यान मत दो। तभी यहाँ पे सागरी कहती है कि आखिरकार तुम दोनों यहाँ पे क्या कर रहे हो। Kogarashi कहते हैं इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। वहीं पे हमें यूना को दिखाया जाता है जो कि किचन में होती है और आज का खाना वही बनाने वाली होती है, क्योंकि मिस नकाय ने इसे सब कुछ सिखा दिया होता है और साथ ही साथ यहाँ पे मिस नकाय के भी एग्जाम होने वाले हैं, इसी वजह से उसकी तैयारी करना चाहती है वो। हमें फिर ओबोरो को दिखाया जाता है जो यहाँ पे कोजो के पास आ चुकी होती है। वो कहती है कि मैंने सुना है तुम अलग अलग टाइप के स्पेल्स को यूज कर सकते हो। ये कहती है कि हाँ वो अलग अलग स्पेल को यूज कर सकती है। तो ओबोरो इसे पूछती है क्या तुम मुझे कुछ ऐसा स्पेल बता सकते हो जिससे मैं किसी की भी हार्ट को कंट्रोल कर सकूं। ये कहती है कि मेरे पास वैसे एक स्पेल तो नहीं है, पर उसके अलावा मेरे पास एक पोशन है जिसका नाम है लव पोशन, पर वो अब तक पूरी तरह तैयार नहीं है, पर तुम उसे यूज तो कर सकती हो। वही हमें सागरी को दिखाया जाता है जो कि कह रही होती है कि याया का जो मिडिल स्कूल है वो हमारे स्कूल से कनेक्टेड है, तो अगले साल जो याया है वो हमारे स्कूल में पढ़ेगी हमारे साथ। तभी यहाँ पे नॉन को आ जाती है जो कि इनसे पूछती है क्या तुम सब यहाँ पे स्टडी कर रहे हो टेस्ट के लिए, तुम्हें थोड़ा आराम करना चाहिए, इतनी गर्मी होने के बावजूद तुम सब यहाँ पे स्टडी कर रहे हो, थोड़ा आराम करो तुम। और मैंने यहाँ पे ये ड्रेस सिर्फ Kogarashi के लिए पहन रखी है, Kogarashi तुम इस ड्रेस को देख सकती हो।
साथ ही साथ यहाँ पे ये इसे सड्यूस करने की भी कोशिश करती है। तो सागिरी से कहती है कि हमें यहाँ पे डिस्टर्ब करना बंद करो और चुपचाप यहाँ से चली जाओ। वहीं पे हमें मिस नाकाय को दिखाया जाता है जो कि यहाँ पे स्टडी कर रही होती है स्टोर रूम के। यहाँ पे ये सोच रही होती है कि काश ऐसा होता कि कोगाराशी इसकी मदद कर सके, पर यहाँ पे वो उसके पास नहीं जा सकती क्योंकि इसके बारे में सबको पता चल जाएगा नहीं। तो हमें फिर यूना को दिखाया जाता है जिसने सभी के लिए यहाँ पे स्वीट डिश बनाई होती है और ये आइसक्रीम होती है जो कि काफी डिलीशियस लग रही होती है। यूना यहाँ पे कोजो और ओबोरो को बताती है कि इन आइसक्रीम को उसने स्टडी ग्रुप के लिए बनाया है और इनके लिए ये बाद में बना देगी, पहले वो इन आइसक्रीम को उन्हें दे के आएगी। तो यहाँ पे कोजो कहती है कि तुम मेरे लिए बना दो, इनको मैं उन्हें दे के आती हूँ। पर रास्ते के बीच में यहाँ पे कोजो एक आइसक्रीम के ऊपर लव पोशन गिरा देती है और कहती है कि जब तुम ये कोगाराशी को खिलाओ उसकी आंखों से आंखें मिलाना, तभी वो तुम्हारे प्यार के पीछे पागल होगा। ओबोरो फिर इस आइसक्रीम को कोगाराशी को देने के लिए जाने लग जाती है, पर तभी इसके सामने नोनो को आ जाती है जो कि इनमें से एक आइसक्रीम को उठा लेती है। तो ओबोरो कहती है कि ये आइसक्रीम स्टडी ग्रुप के लिए, अगर तुम्हें आइसक्रीम खाना है तो तुम यूना से जाके बनवा सकती हो। और नोनो को ऐसी करती है, वो यूना के पास चली जाती है। ओबरो फिर यहाँ पे स्टडी ग्रुप के लिए यहाँ पे आइसक्रीम ले आती है और स्पेशली एक आइसक्रीम यहाँ पे कोगाराशी के लिए होती है। पर नोनो की वजह से यहाँ पे ये कंफ्यूज हो चुकी होती है कि आखिरकार कोगाराशी को उसे कौन सी आइसक्रीम खिलानी है, पर ये किसी तरह एक आइसक्रीम को चुन लेती है और वो कोगाराशी को ये आइसक्रीम खिला देती है। और यहाँ पे ये सब फिर आइसक्रीम को खाने लग जाती है और जैसी कोगाराशी उस आइसक्रीम को खाता है यहाँ पे नोनो को उसके आंखों से आंखें मिलाने लग जाती है। तो कोगाराशी उससे पूछता है कि आखिरकार तुम्हें क्या हुआ। तो यहाँ पे नोनो को समझ आती है कि उस आइसक्रीम को इसने किसी और को खिला दिया है, अब इसका कोई फायदा नहीं है। वहीं पे हम देखते हैं याया को और उसकी कैट को, जिसकी आइसक्रीम खाने की वजह से हेडेक हो चुका होता है। ओबरो फिर ये सोच के निकल जाती है कि शायद उस लव पोशन ने काम ही नहीं किया। वहीं पे हम देखते हैं कोगाराशी और सागरी को जो कि यहाँ पे पढ़ाई कर रहे होते हैं। पर कोगाराशी जब सागरी को देखता है तो वो कहीं खोई हुई होती है, तो उससे पूछता है तुम ठीक तो हो ना। सागरी कहती है कि हाँ वो बिल्कुल ठीक है। कोगाराशी फिर इसके पास आ जाता है एक सवाल पूछने के लिए, पर सागरी इसे घबराते हुए इस पीछे चली जाती है। यहाँ पे कोगाराशी उससे पूछता है कि आखिरकार तुम्हें क्या हुआ है। सागरी कहती है कि कुछ भी नहीं, पर वो देखती है कि यहाँ पे कोगाराशी उसे कई गुना सुंदर लग रहा होता है। आज उसे कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि आखिरकार ये सब उसके साथ चल क्या रहा है। तभी इसे उरारा की एक बात याद आ जाती है। उरारा ने इसे एक बार पूछा था क्या तुम कोगाराशी को पसंद करती हो। सागरी ने कहा था वो उसे बिल्कुल पसंद नहीं करती। तो उरारा कहती है कि मैं शर्त लगा के कह सकती हूँ तुम उसे पसंद करती हो। हमें फिर प्रेजेंट में दिखाया जाता है जहाँ पे हम देखते हैं सागरी को जिसके दिमाग में अभी सिर्फ कोगाराशी कोगाराशी घूम रहा होता है। तो यहाँ पे कोगाराशी सागरी से पूछता है कि तुम्हारा चेहरा लाल हो चुका है तो क्या तुम ठीक तो हो ना। और कोगाराशी फिर इसे हाथ लगा देता है, जो देख के यहाँ पे सागरी काफी ज्यादा अनकंफर्टेबल हो जाती है और वो कोगाराशी का हाथ पकड़ के उसे यहाँ पे पटक देती है। कोगाराशी फिर सागरी से पूछता है क्या तुम ठीक तो हो ना। पर सागरी से कहती है कि कोगाराशी आज मुझे बताओ कि आखिरकार तुम्हारे अंदर मेरे लिए कैसी फीलिंग है, क्या मैं तुम्हें एक लड़की जैसी दिखती हूँ कि नहीं। तो कोगाराशी कहता है ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है। सागरी कहती कि नहीं, मैं जानना चाहती हूँ कि आखिरकार मैं तुम्हारी आंखों में कैसी दिखती हूँ, अगर तुमने मुझे नहीं बताया तो मैं सिर्फ तुम्हारे बारे में सोचती रहूंगी और स्टडी नहीं कर पाऊंगी। तो ये कहता है कि तुम एक सुंदर लड़की हो और तुम काफी अच्छी भी हो। तो ये कहती है कि तुम्हारा शुक्रिया। और हम देखते हैं ये Kogarashi को अपने बलून से हग कर लेती है। पर ये सारी चीजें ओबोरो और यूना गेट के पीछे छुप के देख लेती है। तो यहाँ पे यूना पूछती है कि आखिरकार वहाँ पे ये सब हो क्या रहा है। ओबोरो उसे बताती है ये सब लव पोशन का कमाल है, पर उसका असर जल्दी ही खत्म होने वाला है। और ऐसे ही होता है, लव पोशन का जो असर है वो खत्म हो जाता है और सागरी को होश आ जाता है। पर अब काफी ज्यादा देर हो चुकी होती है क्योंकि सभी लोगों ने उन्हें ऐसे देख लिया होता है। यहाँ पे सागरी काफी एम्बेरस होती है, इसी वजह से वो अपने आप को अपने रूम में कैद कर लेती है। यहाँ पे ये लोग उसे समझाने की कोशिश करते हैं कि ये लव पोशन की वजह से हुआ है, पर सागरी कुछ नहीं समझती और अपने आप को रूम में कैद करके रखती है। और यहाँ से जो कहानी है वो टू बी कंटिन्यू हो जाती है। मुझे पता है मैं काफी दिनों के बाद वीडियो डाल रहा हूँ, पर मुझे माफ कर देना गाइस, मैं काफी ज्यादा लेट हो जाऊंगा क्योंकि मैं एक ही बार में इकट्ठा वीडियो डालने की कोशिश कर रहा था, इसी वजह से मैं काफी लेट हो गया। पर चिंता मत करिए, मैंने टोटल छह वीडियोस बना ली है जो कि दो दिन में अपलोड होंगे। इसके बाद और वीडियोस मैं बनाऊंगा जो कि अगले दो दिन में अपलोड होंगे और उसके लिए आपको वेट नहीं करना पड़ेगा। बस जाते हुए इतना कहूंगा, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलना।